हर हर महादेव। देखिए, भाद्रपद की अमावस्या में कुशग्रहण होता है, कुशोत्पाटन होता है, माने जड़ सहित कुशाओं को उखाड़ा जाता है और फिर वे कुशाएं एक वर्ष तक जो है पवित्र रहती हैं। उन कुशा का आप जो है धर्म कृत्य में प्रयोग कर सकते हैं एक वर्ष तक। एक वर्ष तक वे अयातयाम यानी बासी नहीं होती हैं। ये जो है अहन्यनि कर्मार्थम कुशच्छेदा प्रशस्यते। वैसे तो नित्य भी कुशा का जो है ग्रहण होता है, कुशा उखाड़ करके लाइए और फिर जो है आप उसको जो है अपने प्रयोग में लाइए। इस तरीके से तो कुशोत्पाटन करते समय लिखा गया है कि अपने बड़े नियमों का पालन करके जो है कुशा का उच्छेदन हो। अगर आपको पितृकर्म के लिए कुशा लेनी है तो किधर को मुंह करके उखाड़े, देवकर्म के लिए कुशा लेनी है तो किधर को मुंह करके उखाड़े। कुशा उखाड़ने का समय क्या है, कब कुशा उखाड़ी जाए। बहुत से लोग तो सायंकाल को उखाड़ने जाते हैं, ये निषिद्ध है। कुशा का काल कब है वो हम अभी बतलाएंगे आपको। किधर कुश को किस मंत्र से उखाड़ना चाहिए, किस तरीके से कुशा ली जाए तो वो जो है परम पवित्र मानी गई है। और भी कुशा से संबंधित कुछ विशेष जानकारियां हैं जो हम आपको देंगे। लिखा रहता है कि देवकर्म के लिए कुशा का जो है ग्रहण पूर्व या उत्तर की ओर मुंह करके होना चाहिए और श्राद्ध के लिए कुशा अगर उखाड़नी हो तो दक्षिण की ओर मुंह करके कुशा उखाड़नी चाहिए। ये भी जो है इसमें जो है शास्त्रों में वर्णित है। पहले कुशा की प्रार्थना करें, हाथ जोड़ करके जो है पादुका इत्यादि उतार करके प्रणाम करके ओम इस प्रणव के द्वारा पहले कुशाओं का स्पर्श करें और फिर जो है प्रार्थना करें। विरंचना सहोत्पन्न परमेष्ट निसर्जना नुद सर्वाणि पापानि दर्व स्वस्ति करो भव। इस प्रकार प्रार्थना की जाए। ये आचार्य शंख ने इस मंत्र को लिखा है, दर्भ की प्रार्थना। और प्रार्थना करके फिर उनको जो है कुशाओं को जड़ सहित उखाड़ना चाहिए। तो कुशा का जो है ऐसे उखाड़ना बड़ा मुश्किल होता है, हाथ को काट देता है। हमारे पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि कुशल शब्द इसी से बना हुआ है, जो बिना अपनी क्षति पहुंचाए और कुशा को विधिपूर्वक उखाड़ लेता उसे कहते हैं कुशल। कुशल कुश ले आए। तो इसके लिए ऐसा है किसी खंती खुरपी या फावड़े से जो है पहले उसकी जड़ों में जो है मिट्टी को खोद देते हैं और फिर जो है हुम फट हुम फट ये बोल करके कुशाओं को उखाड़ते चलते हैं और रख रखते चलते हैं। कुशाओं के ये जो और जो सूखे पत्ते लगे होते हैं, कई जड़ों में जो है वो गुम्फित रहता है, एक स्तबक होता है, तो उस स्तबक से निकाल करके कुशाओं को तीन पत्तों वाली, पांच पत्तों वाली जड़ सहित अग्रभाग के सहित कुशाओं का ग्रहण किया जाता है। तो वे जो है देवकर्म में प्रशस्त मानी गई हैं। अब आप देखिए कुशा की जो उत्पत्ति है, कुशा को पवित्र क्यों माना जाता है? कुश की उत्पत्ति बराह भगवान के शरीर से हुई है। भगवान बराह जब पृथ्वी को लेकर के आए थे तो वो समुद्र में उनके रोए जो है समुद्र जल से भर गए थे। फिर उन्होंने आकर के अपने रोओं को झाड़ा तो वो जल जहाँ जहाँ गिरा तो उससे कुश की और काश की उत्पत्ति हुई, ऐसा श्रीमद् भागवत में लिखा हुआ है। कुशा के कई तरीके के कुशा जो है रहते हैं। वे जो है अगर कुशा वैसा न मिले तो ऐसा ले ले वे कुशा का कहीं दस तरीके के, सात तरीके के, आठ तरीके के, छह तरीके के कुशाओं को बतलाया गया है। वो मूल कुश के अभाव में उन कुशों को लेने के लिए शास्त्र में कहा गया है। तो कुशा काशा शरो गुंद्रो यवा दूर्वाथ बलवजा गोकेश मुंज कुंदाश्च पूर्वाभावे परा परा। तो उन कुशाओं को सदा सदा ले लेना चाहिए, वे कुशा न मिले तो। इसमें धर्म सिंधु में बतलाया गया मुख्य रूप से कुशा काशा शरा दूर्वा यव गोधूम बलवजा सुवर्णम रजतम ताम्रम दस दर्वाह प्रकीर्तिता। कुशा ये जो दर्भ जिसको कहते हैं, काश, शर सरकंडा, दूर्वा अथवा जौ का वृक्ष, गोधूम गेहूं का, और एक बलवज जो होता है वो, अथवा सुवर्ण रजत ताम्र, ये भी जो है दर्भ की जगह पर प्रयोक्तव्य हैं, इनका भी प्रयोग आप उसमें कर सकते हैं।
जिस तरीके से बिल्वपत्र में त्रिदेवों का वास बतलाया गया है, अश्वत्थ वृक्ष में त्रिदेवों का वास बताया गया है, इसी तरीके से कुशा में भी तीनों देवताओं का वास शास्त्र में लिखा हुआ है कि कुश में त्रिदेव रहते हैं। देखिए, दर्भ मूले वसेत ब्रह्मा, दर्भ के मूल में ब्रह्मा जी का वास है। मध्य देवो जनार्दना, मध्य में भगवान जनार्दन विष्णु का वास है। दर्भाग्रे तो महादेवस तस्मात् दर्भेन मार्जयेत, और वो जो है दर्भाग्र में भगवान महादेव का वास है, इसलिए दर्भ से मार्जन करना चाहिए। दर्भ के और भी एक लक्षण, हमने जो है दर्भ के ऊपर पूरा एक लेख लिखा था, उसमें बहुत जो है पवित्र के लक्षण, इसके लक्षण बहुत कुछ लिखे थे। पवित्री कहाँ धारण करें, ये सब है। हम धीरे धीरे इन बातों को बतलाते रहेंगे। अब बतला रहे हैं जैसे कुशा उखाड़ने जाए तो कौन सी कुशा नहीं लेनी चाहिए। देखिए, चितौ दर्भा पथि दर्भा ये दर्भा यज्ञ भूमिषु स्तरणासन पिंडेषु षड दर्भान परित्यजेत, हारी का वचन है। जहां जो है मूत्रोच्छिष्ट प्रलेपेतु त्यागस्तेषां विधीयते, छंदोग परिशिष्ट का। धृतैः कृते च वृणमूत्रे त्यागस्तेषां विधीयते, नीबी मध्ये च ये दर्भा ब्रह्मसूत्रे च ये स्थिता पवित्रांस तान विजानीयात तथा कायस्तथा कोशा। इस तरीके से बहुत से वचन है विधि निषेधात्मक। यानी कि ये जो गली कूचे में खड़ा हो, जहाँ पैर से जो लोग उसको दबा के जाते हों, जहाँ जो है मलमूत्र से वो जो है वहाँ मलमूत्र पड़ा हो, कुशा जो कटा छिना हो, ऊपर से जो है छिन्न भिन्न हो, जो गर्भित हो, जिसमें जो कुश का जो है बाल निकलती है उसमें से, तो कुश पुष्प कहते हैं, वो गर्भित कुशा जो है वो भी नहीं लेना चाहिए। बहुत लंबा कुशा भी जो है पूजन कर्म में जो है उपयोगी नहीं है। जितना छोटा हो वो कुशा, छोटा जो होता है उसे दर्भ कहते हैं, प्रादेश मात्र। और प्रादेश मात्र से बड़ा होता है, गोकान के से बड़ा होता है तो उसे कुश कहते हैं। तो इस तरीके से भी इनका जो विधान है। कुशा में हर महीने की अमावस्या में यदि कुशा लेकर के आया है, मासे मासे त्वमावास्याम दर्भो ग्राह्यो नवः स्मृता, हर महीने की यदि अमावस्या में कोई कुशा लेता है तो वो एक महीने तक पवित्र रहती है। लेकिन भाद्रपद की अमावस्या में जो कुश ग्रहण होता है वो एक वर्ष तक पवित्र रहता है। ये भी जो है उसकी विशेष बात है।
प्रेत क्रियार्थम पितरर्थमविचारार्थमेव च दक्षिणाभिमुखश्छिन्द्यात् प्राचीनावीतिको द्विजः। जैसे पिंडदान इत्यादि करते तो प्राचीनावीति हो जाते हैं, यानी दक्षिण जो है स्कंध पर दाहिने कंधे पर जनेऊ रखते हैं और बाएं कंधे पर बाएं हाथ के नीचे रखते हैं। इसी प्रकार दक्षिण की ओर मुंह करके ऐसे जो है प्राचीनावीति हो करके और फिर जो कुशा खींचा जाता है वो कुश जो है पितरों के कार्यों के लिए तथा जो है अविचार कर्म, षड विचार, मारण, मोहन, वशीकरण इत्यादि के काम में आता है। इसलिए सामान्य रूप से उत्तर और पूर्व की ओर मुंह करके ही दर्भ का ग्रहण करना चाहिए, ये बात है। तो कुश का ग्रहण करने का समय कब है, ये खास बात और आप जान लीजिएगा। कुश कब ग्रहण करें? कुछ लोग सायंकाल को करते एक दिन पहले ही कर लेते हैं, ऐसा नहीं है। जिस दिन जो है प्रातःकाल भाद्रपद की अमावस्या हो उसी दिन कुश ग्रहण करना चाहिए। इसका मुख्य काल क्या है, देखिए। कुशोत्पाटन का समय मुख्य काल, अत्र विशेषः निर्णय सिंधु पृथ्वी चंद्रोदय तत्ग्रहण कालम आह दक्ष। निर्णय सिंधु में और पृथ्वी चंद्रोदय ग्रंथ में जो है कुश ग्रहण का काल दक्ष स्मृति के वचन के आधार पर बतलाया गया है। क्या है कि समित पुष्प कुशादीनाम द्वितीय परिकीर्तितः। समिधा लेनी हो, पुष्प लेना हो, पुष्प का ग्रहण करना हो अथवा कुशाओं का ग्रहण करना हो तो द्वितीय परिकीर्तिता, दिन का दूसरा भाग ही प्रशस्त होता है। दिन का दूसरा भाग कैसे? हमारे यहाँ कई तरीके से दिन को आठ भागों में बांट करके भी दिन की चर्चा है, दिन को तीन भागों में बांट करके चर्चा है, पांच भागों में बांट करके है और दो भागों में बांट करके भी है। तो ये कह रहे हैं अष्टधा विभक्त दिनस्य द्वितीय भागे इत्यर्थः। आप पूरे दिन के जो है बारह घंटे हैं तो बारह घंटे दिन के में आठ भाग कर दीजिएगा तो डेढ़ घंटे का लगभग एक जो है काल बनेगा, एक भाग। तो सूर्योदय से प्रथम भाग को छोड़ करके, माने पहले डेढ़ घंटे को छोड़ करके फिर आप कुशोत्पाटन करें द्वितीय भाग में। पहले में तो संध्या वंदन इत्यादि नित्य कर्म करके और फिर उखाड़ना चाहिए। सायंकाल इत्यादि को कुशाग्रहण नहीं किया जाता, अपने नित्य कर्म करके फिर प्रातः काल ही इसका ग्रहण होता, लगभग संगम काल में यूं कह सकते हैं। तो इस समय आप लोग जो है कुशा एकत्रित करके भाद्रपद की अमावस्या में कुशा रख लेवें और एक वर्ष तक देवकर्म, पितृकर्म इत्यादि नित्य कर्म में उसका प्रयोग करें। हर हर महादेव।